इस वीडियो में हमारे पास ये क्वेश्चन है, यहाँ पर हमें इंटीग्रेट करना है, तो एज ऑलवेज हम इसको लिख देंगे let I equals to integration one upon one minus tan x d x. अब देखो, जैसा कि मैंने आपको पिछले क्वेश्चन में भी बताया था कि जब भी हमारे पास क्वेश्चन में one upon one plus cot x हो या फिर वन माइनस कॉट एक्स हो and one upon one plus tan x हो या फिर वन माइनस टेन एक्स हो, उनको करने का एक जैसा प्रोसेस होता है। तो जो हमने क्वेश्चन नंबर 32 में प्रोसेस अप्लाई किया था वही हम इस क्वेश्चन में भी अप्लाई करेंगे। तो यहाँ पर हम इसको साइन एंड कॉस में कन्वर्ट कर देंगे, तो ये हो जाएगा one upon one minus sine x upon cos x. अब यहाँ पर हम एलसीएम लेंगे तो ये नीचे cos x minus sine x हो जाएगा और ये कॉस एक्स ऊपर चला जाएगा। तो अभी तक तो ऐसा कुछ डिफ़िकल्ट स्टेप नहीं आया है, लेकिन अब हम यहाँ से जो इसमें टेक्निक है, जो एक ट्रिक है इसको सॉल्व करने की, वो हम लगाएंगे। टू से मल्टीप्लाई, टू से डिवाइड करना है इसमें, cos x minus sine x d x. और अब देखिए यहाँ पे cos x, two cos x को हम लिखेंगे, एक तो है cos x minus sine x और दूसरा cos x plus sine x. तो अगर आप न्यूमरेटर को यहाँ सिंप्लीफाई करें तो आएगा बिल्कुल टू कॉस एक्स, यानी टू कॉस एक्स को इस तरह से हमने लिख दिया है, है ना। देखो साइन से साइन कट के दोबारा टू कॉस एक्स आ जाएगा। तो कहने का मतलब ये कि कोई वैल्यू नहीं चेंज हुई है। और अब इसके बाद देखो इसको हम अब सेपरेट करेंगे, तो दिस अपॉन दिस ये तो हो जाएगा वन, समझ आ रहा है आपको, plus half and this upon this ये आ जाएगा cos x plus sine x upon cos x minus sine x d x, ठीक है। और इसका इंटीग्रेशन तो होता है half of x, half of x लिखो या एक्स बाई टू, बात एक ही है। और ये हम अलग से करेंगे तो इसको I one ले लेते हैं और यहाँ पे इंटीग्रल कांस्टेंट सी वन लगा देते हैं। सी वन इसीलिए लगा रहे हैं क्योंकि सी हम लास्ट में लगाएंगे। अब I one पर आते हैं, तो I one ये है, इसको अलग से सॉल्व करेंगे, cos x plus sine x upon cos x minus sine x. यहाँ अगर हम डिनोमिनेटर को टी पुट करें और अब देखो इसको डिफ्रेंशिएट करके क्या मिलेगा, minus sine x minus cos x d x equals to d t. Minus common लेंगे तो हमें मिलेगा sine x plus cos x d x equals to d t. थोड़ा इसको प्रॉपर वे में लिख देते हैं जिस फॉर्म में ये लिखा हुआ है। देखो हमें मिल चुका है ये, आप नोटिस करेंगे कि ये हमारे पास ये आ चुका है। बस इसको थोड़ा सा एक प्रॉपर ऑर्डर में लिख देते हैं, कॉस एक्स पहले और ये माइनस इधर लिख देते हैं। तो यहाँ तक सब ठीक है, ओके। तो देयरफॉर जो I one है वो हो जाएगा इंटीग्रेशन, देखो ऊपर वाला ये जो है ये तो माइनस डी टी आ गया और जो नीचे है वो टी है, तो ये हो जाएगा minus log t plus c, यानी माइनस लॉग टी क्या है, cos x minus sine x plus c. और अब इसको हम यहाँ पुट कर देंगे तो हमारा फाइनल आंसर होगा I equals to half of x, इसको चाहे ऐसे लिखो चाहे हाफ ऑफ एक्स करके लिखो, प्लस हाफ आई वन, तो ये माइनस है तो ये माइनस लिख देते हैं, half log cos x minus sine x plus, अच्छा इसको हम सी टू नाम देते हैं, तो फाइनली हम लिख देंगे सी, और ये हमारा आंसर है। फाइन। बाकी क्वेश्चंस के सॉल्यूशंस के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्लेलिस्ट चेक करें।